शिवाजी महाराज की प्रतीमा गिरने के मामले में पुलिस का बड़ा एक्षन मुर्तिकार जैदीब आप्टि गिरफ्तार महारास्ट की राज़कोट के लिए में पिछले महीने चत्रपती शिवाजी महाराच की मूर्थी गिरने की मामले में फरार मूर्तिकार ठेकेदार जैदीब आप्टी को बुदवार चाहर सितंबर की राज ठाणे जिले के कल्यार से गिरफतार किया गया एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी ने कहा कि महारास्ट में सिंदु दुर्ग पुलिस जैदीब आप्टी की तलाश कर रही थी क्योंकि उसके द्वारा बनाए गए मूर्ति 26 सगस्त को उधगाटन के 9 महीन से भी कम समय में गिर गई थी पुलिस ने उसकी तलाश के लिए साथ टीमें बनाई थी मूर्ति गिरने के बाद मालवर्ड पुलिस ने जैदीब आप्टी और स्ट्रक्च्रल कंसल्टेंट चेतन पाटिल के खिलाफ लापरवाही और अन्य अपराधूं के लिए मामला से पहले एक बड़ा राज्टितिक विवात खड़ा हो गया जिसमें विपक्ष एक नाशिंदे की नितवतवाली सरकार पर निशाना साथ रहा है शिवशेना नेताज शुश्मा अंधारे ने कहा कि राज्य सरकार को जैदीव आप्टी की गरफतारी का कोई श्रह लेने की को कमेटी ने मालवर्ड के लिए का दोरा किया और घटनास्तल की जाच की पुलिस ने मूर्थी के लिए इस्तिमाल की गई समागरी के सेंपल और मंच को जाच के लिए फरनसिंग लैप भीजा है राज्य कांगरीस प्रमुक नारा पटोले ने पूरे में आरूप लगाया कि दसला 5 करोड रुपे खर्च किये गए जबकि इस काम के लिए राज्य के घजाने से 236 करोड रुपे लिए गए थे वहीं मुख्यमंत्री एकनाशिंदे इस घटना पर कहा कि विपक्ष मूती डेहनी की घटना का राजनिती करण कर रहा है वहीं इस पर नाना पटोले ने कह कि शिवाजी महाराज के अपमान के खिलाब गुस्सा निकालना मामली का राजनिती करण नहीं कहा जा सकता है